रूस के लिए ये बड़े झटके के तौर पर माना जा रहा है। पुतिन के घर में घुसना इसे माना जा रहा है यूक्रेन का, और अब तक विश्व युद्ध के बाद इसे अब तक की सबसे बड़ी हार के तौर पर देखा जा रहा है। तो क्या कहीं विश्व युद्ध की हम आहट नहीं, अब हम दस्तक तक पहुंच चुके हैं? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। आज इन्हीं तमाम सवालों के इर्द गिर्द पूरी ये चर्चा होगी। रूस, यूक्रेन और अमेरिका जिस तरह के हालात बने हैं। फरवरी 2022 से लगातार जारी रूस यूक्रेन युद्ध में यूक्रेन लगातार चौंकाता रहा, लेकिन हाल फिलहाल की खबर ने रूस को हैरान और अमेरिका को परेशान कर दिया है। जानकारों के बीच चर्चा यह है कि अब ये युद्ध पूरी दुनिया को कहीं अपनी चपेट में लेकर तो नहीं रहेगा। अब इसे विश्व युद्ध की आहट नहीं, दस्तक के तौर पर देखा जा रहा है। ताज़ा अपडेट पहले जान लीजिए कि यूक्रेन ने रूस के कुर्स्क इलाके में अपने हमले को जारी रखते हुए सीम नदी पर बने एक पुल को ध्वस्त कर दिया। रूसी अधिकारी भी मान रहे हैं कि ग्लुश्कोवो शहर के पास यूक्रेनी सेना के इस ऑपरेशन से शहर का जो संपर्क है वो बाकी जगहों से कट गया है। लेकिन हकीकत यह है कि यूक्रेनी सेना ने जिस पुल को ध्वस्त किया उसका इस्तेमाल रूसी सैनिकों को जरूरी सामान की सप्लाई के लिए किया जाता था, लेकिन अब पुल के गिराए जाने से इसमें रुकावट आएगी। और युद्ध का इतिहास उठाकर देख लीजिए, रसद की रोक ने सभी युद्धों के परिणाम को पलट कर रख दिया है। इधर यूक्रेनी राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने कहा है कि हमारे सैनिक कुर्स्क में अपनी स्थिति मजबूत कर रहे हैं। जेलेंस्की के मुताबिक कुर्स्क इलाके के बदले वो रूस से यूक्रेनी इलाके में किए गए कब्जों को छोड़ने की मांग भी कर सकते हैं। यूक्रेन के शीर्ष कमांडर हैं ओलेक्सांद्र सिर्स्की। उनकी माने तो यूक्रेनी सेना ने कुर्स्क इलाके में अपना सैन्य दफ्तर तक बना लिया है। ओलेक्सांद्र के मुताबिक इसी दफ्तर से आ, सेना रूस पर हमला जारी रखे हुए है। सोशल मीडिया पोस्ट पर किए गए एक वीडियो में जनरल सिस्की ये कहते हुए उन्हें सुना जा सकता है कि ये ऑफिस उस इलाके में बनाया गया है जहां पर यूक्रेन का नियंत्रण है। वहां रूसी रक्षा मंत्री आंद्रेई ने यूक्रेन के इस कदम को प्रतिक्रिया, इस कदम पर रिएक्शन दिया कि कुर्स्क इलाके में सुरक्षा के लिए जरूरी कदम उठाए जाएंगे। यूक्रेन लगातार रूसी इलाके में बढ़त हासिल करने का दावा कर रहा है। जनरल सिस्की के मुताबिक यूक्रेनी सैनिक कुर्स्क इलाके में 35 किलोमीटर अंदर घुस चुके हैं। बयासी बस्तियों समेत 1150 वर्ग किलोमीटर के इलाके पर कब्जा जमा चुके हैं। यूक्रेन का अब तक का रूस पे सबसे खतरनाक हमला बताया जा रहा है। इधर यूक्रेन का यह कहना है कि उसकी दिलचस्पी रूसी इलाके पर कब्जा करने की नहीं है। जानकार युद्ध में पुतिन को इसे अब तक का सबसे बड़ा झटका बता रहे हैं, जहां पुतिन के घर में हजार किलोमीटर घुसकर जेलेंस्की ने बड़ा हिस्से पर कब्जा कर लिया। विश्व युद्ध के बाद ये रूस पर अब तक का सबसे बड़ा हमला बताया जा रहा है। जेलेंस्की ने बताया कि आखिर इस पूरे कब्जे के पीछे उनका असली मकसद है क्या। नक्शे से मिले अनुमानों के मुताबिक साफ देखा जा सकता है कि कैसे रूस के एक बड़े हिस्से यानी तकरीबन हजार वर्ग किलोमीटर से ज्यादा के इलाके पर यूक्रेनी सेना का कब्जा है। जेलेंस्की के दावे और नक्शों के हिसाब से यह लगभग उतना ही इलाका है जितना moscow ने इस साल यूक्रेन में कब्जा किया था। सीमा पार से घुसपैठ शुरू करने के बाद से यूक्रेनी सेना रूस में मीलों आगे बढ़ चुकी है। यूक्रेन ने पिछले सप्ताह इस युद्ध में अपना सबसे साहसिक और जोखिम भरा कदम उठा लिया और अब एक नया आक्रमण शुरू कर दिया है। Institute of study of war के नक्शों और थिंक टैंक के हवाले से बिजनेस इंसाइडर की रिपोर्ट ये खुलासा करती है। यूक्रेनी राष्ट्रपति volodymyr zelenskyy को लगता है कि यह ऑपरेशन बातचीत के दौर में बड़ा अहम साबित होगा। इसके बाद हो सकता है कि वो पुतिन के पास बातचीत की टेबल पर आने के अलावा और कोई चारा ना रह जाए, इसे ऐसे भी देखा जा रहा है। कुर्स्क के नए ऑफिस के बाद 24 घंटे के भीतर बावन फ्रंट पर रूसी सेना को पीछे धकेल दिया गया है। इस भीषण झटके के बाद पुतिन ने बेलगोराद में इमरजेंसी लगाई है। यूक्रेन बॉर्डर से लगे रूस के कई शहरों से लोगों को सुरक्षित जगह पर शिफ्ट किया जा रहा है। लेकिन रुकिए, जेलेंस्की के दुस्साहस का एक और पहलू हुआ है, वो है America की पेशानी पर बल। हर फटे में टांग अड़ाने की आदत और खामखा के चौधरी America को अब ये चिंता सता रही है, क्योंकि अब मामला आमने सामने का होने को है। कुर्स्क में यूक्रेन के तूफानी हमले और राष्ट्रपति जेलेंस्की के दुस्साहसिक दांव के असर को America कम करने में लगा है। America इस बात का आकलन कर रहा है कि यह हमला इस युद्ध की राजनीतिक और सैन्य परिस्थिति को कैसे बदल सकता है। साथ ही अपने हथियारों के इस्तेमाल को लेकर लंबे समय से अपने बदलते रुख के चलते America की चिंता इस बात से भी बढ़ी है कि यूक्रेन की तरफ से उनके इस्तेमाल से क्या जटिलता पैदा होंगी। इस हमले ने रूसी और पश्चिमी देशों के नेताओं को हैरान कर दिया है। राष्ट्रपति बाइडेन ने रूस और America के संबंधों को बिना जोखिम में डाले रूस के हमले की रोशनी में kyiv को लगातार सशक्त बनाने की कोशिश की, जबकि पुतिन ने यूक्रेन के साथ जंग को हमेशा रूस और पश्चिम देशों के बीच युद्ध के रूप में दिखाने की कोशिश की। लेकिन बाइडेन इस नैरेटिव को दबाने और टकराव को कम करने के लिए अमेरिकी नीति की सीमाएं तय करने का रुख अपनाते रहे हैं। सैन्य विश्लेषकों के अनुसार यूक्रेन का कुर्स्क पर हमला दूसरे विश्व युद्ध के बाद किसी विदेशी सेना का रूस के अंदर सबसे बड़ा हमला है। इस हमले ने व्हाइट हाउस के लिए कई जरूरी सवाल खड़े कर दिए हैं। क्या यह हमला America और nato हथियारों के इस्तेमाल के लिए यूक्रेन के लिए निर्धारित वॉशिंगटन की सीमा रेखा के दायरे को बढ़ाता है? क्या यह इस जंग में पश्चिमी सहयोगियों के लिए रूस की तरफ से तय की गई लाल रेखा को पार करने का जोखिम लेता है? अगर नहीं तो क्या राष्ट्रपति जेलेंस्की ने वॉशिंगटन को दिखाया है कि वो पुतिन के दावों को उजागर कर सकते हैं? इतनी सारी दुश्चिंता के बाद भी यूक्रेन का यह कदम, राष्ट्रपति जेलेंस्की के इस कदम को लेकर वॉशिंगटन में कुछ लोग परेशान भी हैं। पिछले हफ्ते अमेरिकी अफसरों का एक बयान जान लीजिए। अमेरिकी प्रशासन का कहना है कि यूक्रेन के यूक्रेन ने हमले की कोई अग्रिम चेतावनी नहीं दी और व्हाइट हाउस की जो प्रवक्ता हैं कैरन जीन पियरे, वो कह रही हैं कि वॉशिंगटन का इससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन क्या इतना आसान है यूक्रेन के इस दुस्साहस से खुद को अलग कर लेना? यूक्रेन रूस युद्ध में अमेरिकी हथियारों के इस्तेमाल को लेकर व्हाइट हाउस, पेंटागन और विदेश मंत्रालय साफ तौर पर कभी कुछ नहीं कहते हैं। लेकिन यूक्रेन का ये जो पूरा दम है, ये जो जिगरा है, जो कलेजा है, वो उनके हथियारों पर है। सब जानते हैं कि America और nato के हथियारों के दम पर यूक्रेन उछल रहा है। विरोधाभास देखिए, पेंटागन के प्रवक्ता सबरीना कहती हैं, हम रूस में लंबी दूरी के हमलों का समर्थन नहीं कर रहे, ये जवाबी हमले के लिए है, मतलब आप पे कोई हमला करे तब आप जवाब दो। मैं इसका कोई खास मैं इसकी कोई खास सीमा तय नहीं करने जा रही हूं। गजब है, हथियार इनके लेकिन जवाबदेही किसी और की। America Ukraine के लिए हथियारों का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता है, सप्लायर है। इसके चलते यूक्रेन के नजरिए से दोनों देशों के संबंध सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बन गए हैं। पेंटागन का रिकॉर्ड कहता है कि तीन साल में हथियारों की तिरसठ खेप पहुंचाई गई। इसमें स्टिंगर मिसाइल, आर्टिलरी शेल और कई उपकरण शामिल हैं। हालांकि राष्ट्रपति बाइडन ने पहले तो आधुनिक हथियार भेजने से मना कर दिया, लेकिन बदलते दौर में हिमार्स रॉकेट, पैट्रियट मिसाइल रक्षा प्रणाली और एफ सिक्सटीन, ये बहुत घातक है, एफ सिक्सटीन लड़ाकू जेट भी दिए गए। मई के आखिर में America ने ही रूस के उन इलाकों पर हमले के लिए हामी भरी जहां रूस के सैन्य ठिकाने हैं, जबकि पूछे जाने पर America क्या बोलता है, ये तो जवाबी हमला है। America ऐसे भी गुमराह करता है, हम रूस में 200 मील की दूरी पर हमलों की अनुमति नहीं दे रहे और ना ही हम moscow और कैमरिन पर आ, हमले को अनुमति दे रहे हैं। है ना हैरानी की बात, यूक्रेन और अंदर घुसकर लंबी दूरी की मिसाइलों, हथियारों का इस्तेमाल करना चाहता है, लेकिन रूस की एक धमकी ने America समेत कईयों को फिलहाल परेशान कर दिया है। पुतिन ने कुछ दिन पहले कहा था कि रूस की क्षेत्रीय अखंडता को खतरा होने पर सभी उपलब्ध साधनों सभी उपलब्ध साधनों का वो उपयोग करेंगे। और रूस के पास क्या क्या है ये पूरी दुनिया को पता है। बस यही America का टेंशन है। और कुर्स्क पर हमले ने America की दुविधा को बढ़ा दिया है। वैसे America भले ही पूरी दुनिया के मामलों में अपनी टांग अड़ाए, खुद को मसीहा बताने का ढोंग करे, लेकिन उसकी नीति हमेशा America फर्स्ट रही है। America का पाला पोसा गया आतंक जब उसे परेशान करने लगता है तो फिर America उसे निपटाने में लग जाता है। इसकी एक नहीं कई मिसालें हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि यूक्रेन का यह एक्शन क्या पूरी दुनिया के लिए युद्ध का भयावह रिएक्शन बन जाएगा, यही एक सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है। आप अपने कमेंट कर सकते हैं, क्या कुछ आप देखना चाहते हैं वो भी आप हमें बता सकते हैं। नमस्कार।